चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही छोटा सा गणित लेकर आया हूं और निश्चित रूप से आप जानते हैं कि आज जो है नौ वर्ष है 2023 और निश्चित रूप से आप सबको नौ वर्ष की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए इस यूनिक से वीडियो को प्रारंभ करते हैं जो नौ वर्ष पर पहला वीडियो है। चलिए यहाँ पर देखिए, हमने कुछ प्रश्न लिख रखा है और आप सभी जानते हैं कि 2023 जो है लग चुका है, तो हमने यहाँ पर 2023 को ही लिया हुआ है। तो इस प्रश्न को हम कैसे बनाएंगे कि जिससे हम बहुत ही आसानी से इसका x का जो वैल्यू है वो निकाल पाएंगे। निश्चित रूप से यदि यहाँ पर देखिए प्रश्न में जो दिख रहा है उसमें x का वैल्यू क्या होगा, अगर आपको पता है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। निश्चित रूप से आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे कि यहाँ पर x का वैल्यू क्या आएगा और x का वैल्यू है वो भी यूनिक ही है, तो निश्चित रूप से आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। आप देख सकते हैं मेरा आवाज़ थोड़ा सा चेंज हो गया है, क्योंकि इससे पहले हम एक सप्ताह तक घूमने गए थे, तब भी मैंने एक सप्ताह तक वीडियो अपलोड किया। हालांकि कई लोग मुझे पूछ रहे थे कि सर आपका वीडियो रोज़ अपलोड हो रहा है और आप घूम भी रहे हैं, तो आप घूम कर आ गए हैं क्या? नहीं भाई, मैंने क्या किया था, छः वीडियो पहले से अपलोड कर रखा था, जिसको मैं रोज़ क्या करता था, पब्लिश करता था। तो चलिए आज हम इस प्रश्न को बनाते हैं। मतलब कहने का मतलब यह है कि हमें बहुत मेहनत करना पड़ता है गणित का वीडियो बनाने के लिए, तो आप लोग हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा। अब देखिए इस प्रश्न को हम कैसे बनाएंगे, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। हम घातांक के आपको दो नियम बताने वाले हैं, उस घातांक के नियम को आपको ध्यान से देखना है। यदि कोई संख्या है और उसका देखिए आधार अगर क्या हो, समान है, और घात यहाँ पर कुछ भी हो, घात जो है अगर अलग अलग हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपके आधार समान होना चाहिए और आधार समान है और उनके बीच गुना हो रहा हो, ध्यान दीजिए उनके बीच गुना हो रहा हो ना, तो आपको क्या करना है, घात को सीधा सीधा जोड़ देना है। कब? जब दोनों के बीच गुना हो रहा हो तो। लेकिन यदि कोई संख्या है जिसमें इसी प्रकार का मैं उदाहरण ले रहा हूं, अगर भाग की संक्रिया दिया हो, ठीक है, और घात अलग अलग है, देखिए घात अलग अलग है और उनमें क्या हो रहा हो, भाग हो रहा हो, बस याद रखना चाहिए कि आधार समान होना चाहिए, घात अलग अलग है तो ये घात क्या हो जाता है, आपको भाग नहीं देना है, याद रखिएगा घात को भाग नहीं देना है। जब आधार समान हो और भाग की संक्रिया लगा हो तो घात क्या हो जाता है, घट जाता है। मतलब यहां पर आपको क्या करना है, 25 माइनस पाँच करना है, तो यहां पर जो x का वैल्यू है वो कितना आ जाएगा, x का पावर 20 आ जाएगा। याद रखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण सूत्र है। उसी प्रकार एक और सूत्र याद रख लेना है, जैसे यदि हमें x का पावर पाँच दिया है, यहाँ पर x पावर छः दिया है, यहाँ पर x पावर फिर से पाँच दे दिया है, तो यहाँ पर देखिए अगर आधार समान है, ठीक है, और घात अलग अलग हो या एक ही हो, इसमें आपको घात को बिल्कुल भी नहीं जोड़ना है। घात को हम कब जोड़ते हैं, जब x का पावर इस प्रकार दिया हो और उनके बीच गुना हो रहा हो। देखिए दोनों प्रश्नों में बहुत अंतर है। इनमें क्या है, आधार तो समान है लेकिन सभी के बीच गुना हो रहा है, इसमें भी आधार समान है लेकिन योग हो रहा है। तो आपको एक चीज हमेशा याद रखना है, यदि आधार समान है लेकिन उनके बीच योग हो रहा हो तो घात को आपको बिल्कुल भी नहीं जोड़ना है। लेकिन अगर इस प्रकार का प्रश्न है जिसमें आधार समान भी है और घात अलग-अलग है, तब भी आप क्या कर सकते हैं, घात को जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार के प्रश्न अगर दे दिया हो तो आपको क्या करना है, न्यूनतम घात को आपको ढूंढ लेना है, ठीक है, जिसको हम कॉमन निकाल सकते हैं। और कॉमन भी आपको उस, उस शर्त पर निकाल लेना है जिससे हम गणित को सरल बना सकें, जिससे हमारा गणित आसान हो सके। निश्चित रूप से यहाँ पर आप प्रश्न को देख सकते हैं। ये अलग बात है कि इस प्रकार के प्रश्नों को आप कई प्रकार से बना सकते हैं। आपको जो गणित बनाना है वो कई प्रकार से हो सकता है। तो अब इस प्रश्न को आप देख सकते हैं, यहाँ पर जब हम प्रश्न बनाएंगे ना तो इसमें देखिए ये जो घात है, ये जो घात है, ये जो घात है, घात बराबर है और यहाँ पर आधार भी बराबर है, लेकिन भाई इनके बीच योग की संक्रिया हो रहा है। तो योग की संक्रिया हो रहा हो तो हम घात को नहीं जोड़ते हैं। लेकिन इसका मतलब ये कहा जाए, अगर ये एक पद है और ये दूसरा पद है और ये तीसरा पद है जो कि बिल्कुल सेम है, अगर तीनों पद सेम है तो भाई इसको हम क्या कर सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं थ्री, उसके बाद x का पावर दो, है ना, दो सौ तेईस, ठीक है, सॉरी दो हजार तेईस है, ये देखिए इतना हम लिख सकते हैं। उसके बाद हम इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ पर x का पावर 2021 दिया हुआ है, बराबर यहाँ पर दिया है, है ना, एक हजार पाँच सौ सत्तासी। अब इसको आप क्या करिएगा, देखिए मैंने अभी आपको जो तरीका बताया है उस तरीके को ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर मैंने अभी बताया है अगर ये घात दिया हुआ है, देखिए ये घात दिया है, x का पावर दिया हुआ है, यहाँ पर भी दिया हुआ है, तो यहाँ पर आपने आपको दो तरीका अपना सकते थे। आप, एक तो आप इसी तरीके को अपना सकते हैं, इस तरीके को अपनाएंगे तब भी आपका गणित बनेगा। आप क्या करिएगा, ये जो, ये जो संख्या दिख रहा है उसको हम इधर ले जाएंगे और इसको हम इधर ही हल करेंगे। तो इसको हम क्या करेंगे, दोनों के बीच भाग हो रहा है, आधार समान है, तो हम क्या करेंगे, घात को घटा देंगे। इस प्रकार भी आप चाहे तो हल कर सकते हैं। 2021 मतलब 2023 में 2021 को घटा देंगे, ठीक है, बराबर। ये क्या है, ये गुणांक के रूप में है, तो ये इधर जाके क्या हो जाएगा, भाग में चला जाएगा। अब जब इसको हम भाग देंगे तो निश्चित रूप से इसको आप आसानी से भाग दे सकते हैं। देखिए ये कितना हो जाएगा, तीन पंचे पंद्रह, ठीक है, यहाँ पर कितना बचा है, आठ बचा है, तो तीन दूनी छः, कितना बचा दो, फिर कितना हो गया सत्ताईस, तीन निया सत्ताईस। तो यहाँ पर आपका क्या बच रहा है, इसको देख लीजिएगा, 2023 में आपको 2021 को घटाना है, तो x का पावर कितना आ रहा है, केवल दो आ रहा है, और यहाँ पर आपका बच रहा है पाँच सौ उनतीस, ठीक है। अब ये आपका शर्त हो चुका है, शर्त आ चुका है। अब इस शर्त के आधार पर आपको क्या करना है, x का जो पावर दिख रहा है, x का स्क्वायर दिख रहा है, उसके आधार पर x का वैल्यू निकालना है। तो x का वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको थोड़ा सा मैं ऊपर ले जाता हूँ, ये देखिए, ठीक है, ये तो आपको समझ आ गया है। यहाँ से आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से देखिए, अब इसको क्या करेंगे, हम जानते हैं कि x का अगर वैल्यू निकालना है तो हम इसको क्या करेंगे, इस प्रकार निकालेंगे और ये हो जाएगा पाँच सौ उनतीस। अब हमको पता है कि वर्ग निकालने के बहुत सारे तरीके होते हैं, जिसमें से वर्ग निकालना है तो आपको क्या करना है, इधर से दो का जोड़ा बनाना है, लास्ट में दो का जोड़ा नहीं बन रहा है तो कोई बात नहीं है। अब देखिए इसको जब आप हल करेंगे तो आपको याद रखना है इसको वर्ग करने के लिए इकाई में नौ कब आता है, किसके वर्ग में नौ आता है, एक तो सात सत्ते उनचास होता है और एक तो होता है तीन तिया नौ। इकाई में नौ कब आएगा, सात सत्ते उनचास मतलब सात का वर्ग करेंगे तब, और तीन तिया नौ मतलब तीन का वर्ग करेंगे तो, मतलब इकाई में हमारा या तो तीन आएगा या फिर सात आएगा। अब इस दो अंकों का काम खत्म हो चुका है। अब इस पांच को देखिए, पांच से पहले का पूर्ण वर्ग संख्या आपको ढूंढना है, जो कि क्या होता है, है ना, पूर्ण वर्ग संख्या तो चार है, जिसका व-, वर्गमूल क्या होता है, दो होता है, मतलब यहां पर हो गया दो, अर्थात या तो हमारा उत्तर तेईस होगा या फिर सात। मतलब आपको क्या करना है, इस प्रकार संख्या मिल जाएगा तेईस या फिर इस प्रकार संख्या मिल जाएगा सत्ताईस। लेकिन तेईस और सत्ताईस में सही संख्या कौन सा है, ये जो पाँच सौ उनतीस जो है तेईस का वर्ग है या फिर सत्ताईस का वर्ग है। तो निश्चित रूप से आपको क्या करना है, ये जो संख्या आपको मिला है, इस प्रकार जब ट्रिक अपनाते हैं, इसके बहुत सारे गणित मैंने बनाए हुए हैं, ये जो संख्या दिख रहा है उसको एक अधिक संख्या से गुना करेंगे तो तीन दूनी कितना होता है, छः। अब देखिए वास्तविक में जिसका हम वर्ग निकाल रहे हैं वो कितना है, पाँच है, जो कि क्या है, छः से छोटा है। देखिए यहाँ पर इसको हम एक अधिक संख्या से गुना कर रहे हैं ना, इसको एक अधिक संख्या से गुना करें तो छः आया, जो कि यहाँ पर देखिए वास्तविक संख्या जिसका वर्ग निकालना है वो पाँच सौ उनतीस है, जो यहाँ पर पाँच है। इस पाँच का और इस छः का तुलना करना है, अगर ये छोटा हो जाए तो छोटी संख्या लेंगे, तो निश्चित रूप से पाँच जो है छः से छोटा है तो हमारा उत्तर कौन सा आएगा, तेईस आएगा। तो अर्थात इसमें x का वैल्यू कितना आ गया, x का वैल्यू आ गया है ट्वेंटी थ्री। तो निश्चित रूप से आपको यहाँ पर एक चीज और समझ आ गया कि लास्ट में फिर तेईस आ गया, मतलब आप सबको ज-, अ, नौ वर्ष की बहुत बहुत पुनः हार्दिक शुभकामनाएं। चूंकि दो हज़ार तेईस आ चुका है तो देखिए हमने गणित जो बनाना प्रारंभ किया था वो तेईस से ही प्रारंभ किया था, देखिए दो हज़ार तेईस से प्रारंभ किया था और हमारा उत्तर कुल मिला के लास्ट में कितना आया है, तेईस ही आया है, जो कि बिल्कुल परफेक्ट है। तो निश्चित रूप से यह थोड़ा यूनिक टाइप का वीडियो है और बहुत दिनों के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ, लग-, लगभग दस पंद्रह दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूँ, गला थोड़ा बैठ भी गया है, इसलिए मैं क्षमा चाहता हूँ कि आपको वीडियो थोड़ा अच्छा क्वालिटी का नहीं मिल सकता क्योंकि गला बैठ गया है तो आवाज़ थोड़ा आपको अच्छा ना लगे। तो निश्चित रूप से यह वीडियो आपको उपयोगी तो जरूर लगा होगा और आप सबको पुनः एक बार नौ वर्ष की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।